हाई फ्रेंड्स वाइलकम टो और चैनल इंग्लिस वितन सर फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूरेंट्स ने मुझे कमेंट सेक्षन में पूछे थे के सर ऑक्जली भब्स के ओपर एक वीडियो बनाईए तो लेकर आया हूं मैं आपके डिमांड पर ऑक्जली भब्स का टॉपिक फ आपका लग्जिकल वर्ब्स इन तीन या चार जितने भी नाम है सब का मान एक होगा तो फ्रेंड्स बेगेर वक्त गवाएं हम लोग देखते हैं क्या अउग्जली वर्ब्स है क्या देखे एन अउग्जली वर्ब और गूरूप वर्ड विच हैल्प्स ता में वर्ब्स ज यह हैल्पिंग वर्ब का बहुत ज्यादा रहा है यह बहुत ज्यादा रोल होता है इसको अउग्जली वर्ब उसे ही और शली वर्ब कहते हैं तो फ्रेंड्स पहले आप इसके रेंट सौट ले लिजिए आईए कुछ एक्जाम्पल के तहत हम लोग देखते हैं जिससे आपका यह टॉपिक किलियर हो जाए जिसको आपको बरी आसानी से समझ सकते हैं आप एस फर एक्जाम्पल ले लिजिए आई एम गोईंग टू इसकूल आई एम गोईंग टू इसकूल बोलिये मैं डियर स्टूदेंस यह कौन सा टेंस है कौन सा टेंस का और कौन सा फॉम का सेंटेंस है देखते हैं आप लोगा फटाफट कमेंट सेक्शन में बोलिये तो इस effectivement बनाने के लिए आपको पूरा सेंटेंस चेंज करने की ज़रूरत नहीं है आप सिर्फ यहाँ पर पास्ट करना है तो आप सिर्फ वाज कर दीजी तो क्या होगा I was going to school जिससे आप पर यह आसानी से समझ सकते हैं कि आपका sentence परजन कंटिनियोस से पास्ट कंटिनियोस में convert हो गया अगर आप इसी sentence को future में बनाना चाहते हैं तो आपको पूरा sentence लिखने की जरूरत नहीं है आप सिर्फ यहाँ क्या करेंगे will be या shall be तो क्या होगा I will be going to school या I shall be going to school और परजन में बनाएंगे तो I am going to school और पास्ट में बनाएंगे I was going to school फ्रेंड्स यही है जिसे आप बरी आसानी से इसको समझ सकते हैं देखिए एक नंबर काम आपका tense change कर दिया यानि सबसे पहला काम क्या है इसका tense change कर दिया एक मिनट में tense change कर दिया ठीक है आईए कुछ दूसरा example देखते हैं जिसे आपका clear हो जाए क्या कि दूसरा example है किसके ओपर अब देखिए sentence में helping भव का काम negative और interrogative बनाना ये भी एक बहुत बड़ा point है सब students के लिए बहुत students में ने पूछे के सर नेगेटिव और interrogative में ये कैसा आहम किर्दार अदा करता है देखिए कैसे आई गो टू इसकूल अब बोले तो ये कौन सा sentence है देखते हैं फटा फट कमेंट सेक्शन में जाएए और बोले ये sentence क्या है गुड ये परजेन indefinite का sentence है तो जैसा मैं बताया आपको कि वहाँ helping भाव आप निकाल दिये तो इसका आप कैसे negative बनाएंगे बनाएए तो फटा फट कमेंट में आएए और जल्दी से डालिए जल्दी फटा फट येस कुछ-कुछ student साहिद सही बनाए होंगे देखिए इसका negative बनाने का formula क्या है आपको सबसे पहले ये समझना है इसको बनाने के लिए आपको नानी का घर से तो helping बनाने के लिए आपको नानी का घर से तो helping लेके आना पड़ेगा जो है परजेन का do या फिर does और negative पास्ट का है आपका did तो पहले एक सीच समझ लेते हैं कि इसका negative होगा I do not go to school यह हो गया I do not go to school यह हो गया आपका negative sentence यह हो गया आपका negative तो friends यह जो आप negative बनाने के लिए ना do यही होता है आपका helping verb यही होता है auxiliary verb यही होता है supporting verb यही होता है lexical verbs पहले और एक चीजद आप लोग clear कर लेते हैं कि do यह डies कहा लगाएंगे ये वी बहुत बददा problem है सब students के लिए क्या आप लोग जानते हैं do कहा लगाते हैं और does कहा लगाते हैं जानते हैं तो जल्दी बोलिए नहीं जानते हैं तो वो भी बोलिए मैं clear कर रहा हूँ good देखिए कहां लगाएंगे आप लोग do और कहां लगाएंगे does याज कहां लगाएंगे देखिए does स्रीफ हम लोग दुनिया में चार चीज के साथ लगा सकते हैं तुरा पूरा दुनिया में स्रीफ चार चीज़ के साथ हम लोग क्या लगाएंगे देखिए वो चार चीज़ क्या है He She It Single name Yes my dear students पूरा दुनिया में सिर्फ चार चीज़ के साथ आप क्या लगाएंगे देखिए और बागे पूरी चीज़ के साथ Do जैसे यहाँ देखिए आपका क्या sentence था I I के साथ do not does देखे तो यहाँ I है कही Good I नहीं है इसलिए उसके साथ लगाएंगे Do ना के does अब बोले तो राहूल के साथ do not does जल्दी जल्दी कमेंट में कीजिए सीमा के साथ do not does रानी के साथ do not does Good यही है आपका तो friends I think आपका sentence clear हो गया और इसी sentence को अगर आपका interrogative करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे Do को लेंगे जैसे इस sentence का क्या होगा Do I Go to School यह हो गया आपका interrogative sentence तो friends I think इस तरह से आप बड़ी आसानी से इसको समझ सकते हैं अब समझ लेते हैं क्याकि auxiliary verb का part कितना होता है इसका कितना part होता है आए बड़ी आसानी के साथ उसको भी समझ लेते हैं पहले आप screenshot ले लिजे Good तो auxiliary verb तीन तरह का होता है auxiliary verb का कितना बच्चा है तीन बच्चा है एक है primary auxiliary verb एक है model auxiliary verb और तीसरा है marginal auxiliary verb primary model marginal क्या क्या primary model marginal primary auxiliary verb model auxiliary verb marginal auxiliary verb आईए हम लोग देखते हैं primary auxiliary verb में सबसे पहला आएगा B verb B verb में आपका क्या होगा is, am, are was, where उसके बाद होगा आपका do verb do verb में आपका आएगा do does did उसके बाद आपका आएगा have verb यानि have has और एक होगा head देखें friends total आपका कितना आएगा 11 उसके बाद दूसरा आपका क्या आएगा model model auxiliary verb में आपका आएगा क्या may might can could shall should must उसके बाद आएगा will would ought to plus v1 यानि सब के साथ जितना भी model auxiliary verb है अपने साथ हमेशा v1 लेगा और last में जो आपका है वह है marginal auxiliary verbs marginal auxiliary verbs यानि उसमें आएगा used to need not dare तो फ्रेंड्स यही है आसा करता हूँ उमीद करता हूँ कि साइद आप मेरा इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से समझें अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो का लाइक अर शेयर कर दीजिए और चैनल को जरू सबस्क्राइब कर दीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग